Hey guys, welcome to my channel. Guys आज के इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूं कि आप अपने एक स्मार्टफोन की जो स्क्रीन है उसको यहां पर जो है वो दूसरे स्मार्टफोन की स्क्रीन पर कैसे कास्ट कर सकते हो। सब कुछ यार इस वीडियो में आपको डिटेल में बताऊंगा। तो चैनल पर पहली बार आया हो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले जो है वो अपने दोनों ही स्मार्टफोन पर आपको एक ऐप डाउनलोड करना होगा, ए पावर मिरर। इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, चाहो तो आप इसे प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हो। तो दोनों स्मार्टफोन पे आपको इस ऐप को जो है वो ओपन कर लेना है। जैसे ही आप इसे ओपन करोगे तो यार आपको मेक श्योर करना है कि आपका दोनों जो स्मार्टफोन है वो सेम वाईफाई से कनेक्टेड हो, तो तभी ये जो है यहाँ पर वर्क करेगा। तो उसके बाद आपको क्या करना है, ये लोकल कास्ट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको क्यू आर कोड पर जो है वो दोनों में चले जाना है। तो आपको जो है वो जिस स्मार्टफोन का जो आउटपुट है दूसरे स्मार्टफोन पर आपको देना है, तो उसको आपको जो है क्या करना है, यहाँ पर स्कैन करना है। तो हम सिंपली जो है इस स्मार्टफोन को इस स्मार्टफोन के साथ जो है वो मिरर करने वाले हैं। तो सिंपली यहाँ पर हम इसके क्यू आर कोड को जो है स्कैन कर लेते हैं। तो देख सकते हो यहाँ पर स्टार्ट नोट पर क्लिक कर देंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पर जो मेरी स्क्रीन है वो यहाँ पर आ चुकी है। मैं इसे फिलहाल से जो है वो रोटेट कर लेता हूँ। तो देख सकते हैं ये रही हमारी स्क्रीन। अब मैं चाहूँ तो कुछ भी जो है वो इस स्मार्टफोन पर करूँगा, मेरे दूसरे स्मार्टफोन पर ऑटोमेटिकली वो चीज़ यहाँ पर होने वाली है। साथ ही साथ अगर आप चाहो तो camera भी जो है वो आप ऑन करके जो है वो आराम से आउटपुट ले सकते हो। तो देख सकते हैं, ये देख सकते हैं ये रहा इधर मेरा जो फोटोज़ हैं वो देख सकते हैं आप। बड़े आराम से आप जो है वो इस पर मिरर कर सकते हो। तो यार देख सकते हो मैंने आराम से आपको जो है वो मिरर करके दिखाया, और इसके अलावा आप पूरी चीज़ें कर सकते हो। बात करते हैं मिररिंग क्वालिटी की, तो मिररिंग क्वालिटी आप देख सकते हो काफ़ी अच्छी है, बट थोड़ा सा यहाँ पर डिले रहता है। अगर आप स्वाइप करते हो तो उसके एक सेकेंड के बाद जो है यहाँ पर स्वाइप होता है। तो इसी तरीके से आप जो है इस फोन को भी इसके साथ यहाँ पर मिरर कर सकते हो। तो यार ये वीडियो कैसी लगी ज़रूर से वीडियो को लाइक कीजिएगा यार, चाहो तो वीडियो को शेयर भी कर सकते हो यार। चैनल पर पहली बार आए हो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा यार। मिलता हूँ आपसे नई वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।